कभी-कभी हमारी जिन्दगी में खटिया गटना हैं, हमें एक सोचने फिर मजबोर कर देती हैं, कि क्या अब भी हमारा विश्वास टूच सकता है? इस कहानी में भी एक ऐसा ही गटना है, जिसने एक इनसान के विश्वास को काफी हद तक टूटने का काम किया. ये कहानी एक लड़के और एक लड़की के बारे में है, जिन्होंने अपने प्यार को बढ़ावा दिने के लिए एक दूसरे के साथ रिष्टे में पूरी तरह से विश्वास किया. उनका प्यार था जैसे कि कोई बाधा नहीं, लेकिन एक दिन, उनकी ये प्यार भी एक बड़ी चुनाओती का सामना करता है. वा लड़का, आर्यन, और लड़की, मीरा, दोनों की कॉलेज के समय से ही एक दूसरे को पसंद करने लगे थे. उनका प्यार इतना कह रहा था, कि उन्होंने एक दूसरे के साथ अपनी सभी बातें शेयर की, हर खुशी और दुख साजा किया. लेकिन एक दिन, आर्यन को एक अजीब सा अनुभव हुआ. वहाँ अपने दोस्तों के साथ रहता था, और एक शाम को उन्होंने एक हॉडर मूवी देखी. मूवी का दोरान, उसने कुछ गर्मियों के अनभूते की, लेकिन वहे से ध्यान नहीं दिया. जब उसने घर लोटकर पिस्तर पर लेने की कोशिश की, तो उसे वही गर्मिया महसूस हुई. धीरे धीरे गर्मियों की संक्या पढ़ने लगी, और वहाँ जीब से स्वभाव वाले स्तर पर पहुँच गया. उसका दिल धरकने लगा, और उसके शरीर में डर की लहरें दोडने लगी. उसने चेहरा बुरका करके बिस्तर से उठकर रोमांचक मूवी की गड़बड़ी की प्रक्रिया को याद किया, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था. उसने फिर से चेहरा बुरका किया, और फिर से सामानिय दृश्शी की ओर देखा, लेकिन इस बार भी कुछ नहीं था. उसने सोचा कि शायद वह सपना था और उसने फिर से लेटने का प्रयास किया, लेकिन जैसे ही उसने अपने आँखें बंद की, उसे उसी गर्मियों की अनुबूदी होई, जो उसने पहले महसूस की थी, उसने अपनी आँखें खोली और फिर से सामानिय दृश्शी की ओर इखा लेकिन इस पार भी कछ ने तो